So welcome back to JBR दोस्तों, आज की अपडेट आपको मिलने वाली है बैंकिंग सेक्टर की तरफ से। तो आप थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि कैसे एक कंट्री के लिए बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर कितनी इंपॉर्टेंस रखता है और कैसे आप इस इंपॉर्टेंट सेक्टर का एक पार्ट बन सकते हैं। तो आज मैं कोई एक दो प्रोफाइल या एक दो बैंक की बात नहीं करूँगा, आज मैं काफ़ी मल्टीपल बैंक और काफ़ी मल्टीपल प्रोफाइल की बात करूँगा और ये सारी की सारी प्रोफाइल पर आप फ्रेशर लेवल पर भी जॉब अप्लाई कर सकते हो और if you have some experience तो भी आप जॉब अप्लाई कर सकते हो। क्वालिफिकेशन बैरियर को बहुत लिमिटेड रखेंगे और ट्राई करेंगे एंड फोकस करेंगे कि कैसे मैक्सिमम कैंडिडेट एक बल्क हायरिंग में इन सभी बैंकिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आज आपको जो जॉब मिलने वाली है वो HDFC bank, Axis bank, ICICI bank, जितने भी प्राइवेट सेक्टर के बड़े-बड़े बैंक हैं उन सभी में मिलने वाली है। अब जॉब को अप्लाई करने के प्रोसीजर से लेके जॉब के ऑफर लेटर तक की पूरी की पूरी स्टोरी भी इसी वीडियो में आपके साथ में शेयर करूंगा। तो सबसे पहले ना हम थोड़ा सा इंडिया के बैंकिंग स्ट्रक्चर को समझते हैं, थोड़े फाइनेंस स्ट्रक्चर को समझते हैं, क्योंकि इससे आपकी नॉलेज इन्हेंस होगी, आप इंटरव्यू क्रैक कर पाओगे और आप समझ पाओगे कि किस तरीके से बैंकिंग सेक्टर के अंदर अपने करियर को बिल्ड किया जाता है। तो इंडिया के अंदर जो बैंकिंग सेक्टर है वो मेजरली दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहला आपका है गवर्नमेंट, सरकारी बैंक जिसे हम कहते हैं, जिसके अंदर आपका एसबीआई, केनरा बैंक आता है। सेकंड आपका है यहाँ पे जो प्राइवेट बैंक होते हैं, जिसके अंदर आपका HDFC, ICICI bank आता है। तो यहाँ पे इस वीडियो के थ्रू जो मैं आपको jobs देने वाला हूँ वो प्राइवेट बैंक की है, इट्स नॉट रिलेटेड फॉर सरकारी बैंक। पर यहाँ पे एक तीसरी कैटेगरी भी होती है जिसे हम पीएसयू बैंक भी बोलते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हम फर्स्ट की बात करें जहाँ पे आपके सरकारी बैंक आते हैं, गवर्नमेंट बैंक आते हैं, इन सभी बैंकों में अगर आपको जॉब चाहिए तो आपको सरकारी एग्ज़ाम क्लियर करने होते हैं। जैसे कि एसबीआई का खुद का एग्ज़ाम होता है, आपका आईबीपीएस एक एग्ज़ाम होता है। इन सभी एग्ज़ाम में आपके दो राउंड ऑफ एग्ज़ाम रहते हैं, देन आफ्टर इंटरव्यू रहता है। तो दो से तीन राउंड आपके रहते हैं, सरकारी एग्ज़ाम रहता है, फॉर्म फिलअप आप करते हो, पाँच सौ छः सौ रुपये फीस होती है, फिर आप तैयारी करते हो यहाँ पे, देन आफ्टर आप एग्ज़ाम क्लियर करके यहाँ पे एक सरकारी बैंक के अंदर पीओ या क्लर्क लेवल की जॉब लेते हो। ये टाइम टेकन प्रोसीजर है, ऑलमोस्ट एक साल लगता है, पर सरकारी जॉब है तो बेनिफिट्स तो आपको डेफिनेटली मिलेंगे। अगर आप यहाँ पे आईबीपीएस या सरकारी बैंक में जाना चाहते हो तो सबसे पहले तो आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक दूसरा चैनल है हमारा सरकारी जॉब से रिलेटेड, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। Yes, you can get a lot of job information सरकारी से रिलेटेड, ठीक है। अगर आप सरकार के जमाई बनना चाहते हो, क्वाइट सिंपल वे में एक लेमैन लैंग्वेज में जो बोला जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं प्राइवेट बैंक की, जिसमें जॉब आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो जितने भी प्राइवेट बैंक होते हैं उन सभी बैंकों में जो बैंकिंग सर्विस होती है या जो टारगेट होते हैं उन पर बहुत प्राइमरी फोकस किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे अगर बैंक कमाएगा तभी आपको सैलरी देगा। वो सरकारी बैंक नहीं है कि वो लॉस में भी ऑपरेट कर लेंगे, सभी बैंक हमेशा प्रॉफिट में ही ऑपरेट करते हैं और अच्छा प्रॉफिट करने के लिए रेवेन्यू पे फोकस करना होता है।
तो अगर आप यहाँ पे प्राइवेट बैंक ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ पे आपकी अर्जेंट हायरिंग है, मतलब आज अप्लाई करिए, कल इंटरव्यू दीजिए और कल ही अपना ऑफर लेटर अपने जेब में रख लीजिए। It's quite simple. अब यहाँ पे अप्लाई करना ईजी है। यहाँ पे जो आपका इंटरव्यू प्रोसीजर है, ज्वाइनिंग प्रोसीजर है, वह बहुत छोटा रखा गया है। पर यहाँ पे डिमांड करी जाती है एक अच्छे कैंडिडेट की, एक उस कैंडिडेट की जो बैंकिंग की सर्विस को इन्हेंस करे। अब देखिए बैंकिंग में क्या-क्या सर्विस होती है वो मुझसे बेटर आपको भी पता होगा अगर आप बैंकिंग सर्विस यूज़ करते हैं। अगर फिर भी एक जनरल लैंग्वेज में मैं बात करूं, आपका बैंकिंग के अंदर आपका लोन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। उसके बाद इस लोन के अंदर काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज आ जाती है, जैसे आपका कार लोन हो गया, होम लोन हो गया, आपका पर्सनल लोन हो गया, इससे रिलेटेड आपके काफ़ी सारे पर्सन रहते हैं। देन आफ्टर आपका ऑपरेशन और बैक एंड का काम आता है, जहाँ पे आप पेपर अरेंजमेंट देखते हो, जो लोन की वेरिफिकेशन होती है उससे रिलेटेड चीज़ें देखते हो। देन आफ्टर आपका क्रेडिट कार्ड आ जाता है, क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना, उसके पेपर्स चेक करना, कॉलिंग करना क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड। देन आफ्टर आपका एफडी वगैरह आ जाता है, जहाँ पे सेविंग इन्वेस्टमेंट होती है। और आजकल काफ़ी सारे बैंक अपने खुद के सॉफ्टवेयर सीआरएम यूज़ करते हैं, जहाँ पे वो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए भी आपको काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल करवाते हैं। तो जो भी फाइनेंस से रिलेटेड सारी चीज़ें इंटीग्रेटेड होती है बैंकिंग से रिलेटेड, वो सभी चीज़ें, वो सभी फैसिलिटीज़ आपको एक प्राइवेट बैंक में मिलती है। तो इन सभी फैसिलिटीज़ के लिए काफ़ी सारी डिफरेंट डिफरेंट डोमेन पे जॉब निकलती है। जैसे कि मैं अभी आपको एक शोकेस करता हूँ, ये एक्सिस बैंक है। एक्सिस बैंक में आप देख सकते हो कि मल्टीपल लोकेशन चेन्नई, इंदौर, भुवनेश्वर, मुंबई, हैदराबाद, जयपुर, दिल्ली लोकेशन और काफ़ी मल्टीपल लोकेशन और भी अवेलेबल है। और यहाँ पे zero to eight year experience job निकली है डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल पे, just like phone banking officer, e relationship manager. अगर इसी तरीके से हम दूसरे बैंकिंग की ऑफिशियली वेबसाइट को कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिजनेस डेवलपमेंट हो गया, ऑपरेशन हो गया, टेक्निकल डिपार्टमेंट के अंदर भी आपकी डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे जॉब निकली है। मेजरली यहाँ पे दिल्ली, पटना, मुंबई और डिफरेंट डिफरेंट साउथ की सिटीज़ के अंदर भी जॉब निकली है। तो मैं आप तो यहाँ पे मैं आपको एक हल्का सा ओवरव्यू दे रहा हूँ कि किस किस बैंकिंग के अंदर कितनी प्रोफाइल पे jobs निकलती है। अगर एक्सिस बैंक की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हो, if you have some experience, या मैं कहूँ अगर आपके पास एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, आप आठ साल, पाँच साल, छः साल पहले जॉब कर चुके हो और आप एक हाई पैकिंग जॉब की तरफ जाना चाह रहे हो, तो भी बैंकिंग सेक्टर के अंदर आपका इन्फ्लुएंस बैंकिंग हो गया, सीबीजी आपका हो गया, ह्यूमन रिसोर्सेज, एचआर डिपार्टमेंट आपका हो गया, तो इन सभी के अंदर आपकी बैंकिंग सेक्टर के अंदर जॉब अवेलेबल है। सो अगर आप एक्साइटेड हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो को शेयर करिए अपने हर एक उस फ्रेंड के साथ जो बैंकिंग सेक्टर के अंदर अपने करियर को बिल्ड करना चाहता है, क्योंकि अब हम डिटेल डिस्कशन करेंगे किसी एक जॉब को कंसिडर करते हुए कि कैसे आपको जॉब को अप्लाई करना है, कैसे आपका प्रोसीजर होने वाला है, कितने। तो यहाँ पे हम one by one in banking की वेबसाइट पे जाएंगे जो एब्सोल्युटली फ्री, आपको कुछ भी पे नहीं करना है, और आइडेंटिफाई करेंगे कि कैसे आपको यहाँ पे जॉब को अप्लाई करना है।
अप्लाई करने का प्रोसीजर ऑलमोस्ट सेम होने वाला है और जो आपका इंटरव्यू प्रोसीजर होता है वो भी सेम होने वाला है। तो किसी एक जॉब को डिटेल कंसिडर करके हम यहाँ पे सारी चीज़ों को आइडेंटिफाई करेंगे जिससे आपकी करियर को बिल्डअप कर सके और आप जल्दी से जल्दी जॉब को ले सकें। तो जल्दी से इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए जो बैंकिंग सेक्टर के अंदर अपने करियर को बिल्ड करना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, हम यहाँ पे आ चुके हैं ICICI Bank की ऑफिशियली वेबसाइट पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इसी तरीके से मैंने एचडीएफसी और एक्सिस बैंक की वेबसाइट का लिंक भी आपके साथ शेयर करा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और ये सारे लिंक ऑफिशियली वेबसाइट पे है, तो आपको बिल्कुल भी पे नहीं करना है किसी भी जॉब को अप्लाई करने के बाद और पहले, आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि there are the lot of job, जैसे कि आपका phone banking, e relationship manager हो गई, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे पेजेस भी है जिन पे क्लिक करके आप आगे जो दूसरी स्टेट के अंदर जॉब अवेलेबल है आप उनको भी आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक प्रोफाइल को डिटेल एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे कि आपकी फ़ोन बैंकिंग सेल्स की जॉब हो गई जो कि चेन्नई लोकेशन पे अवेलेबल है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, इसकी पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन मेरे साथ शेयर हो जाएगी। तो, तो सबसे पहले यहाँ पे जॉब का टाइटल शेयर किया गया है जो कि आपका फ़ोन बैंकिंग ऑफिसर होने वाला है। अब ये फ़ोन बैंकिंग ऑफिसर के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए, क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, वो सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। तो सबसे पहले रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यही मेजर पार्ट होता है जो क्लियर आइडेंटिफिकेशन करता है कि एग्जैक्टली भाई काम क्या करना है और उस काम के लिए क्या स्किल सेट की रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पे आपको हैंडलिंग करना है, रिजॉल्व करना है कस्टमर की कंप्लेंट को, क्वेरीज ओवर अ फ़ोन। तो बेसिकली आप देखते हो जब आप बैंकिंग सर्विस यूज़ करते हो आपको काफ़ी सारी डिफिकल्टी आती है, और इन डिफिकल्टी के लिए आप बैंकिंग को फ़ोन करते हो, यार मुझे चेक इशू करवा दो, मेरा एटीएम कार्ड फंस गया, मेरा एटीएम कार्ड नहीं चल रहा है। There are the lot of things जो आपको यहाँ पे फेस करनी पड़ती है, प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। उन सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो बैंक के अंदर देते हैं वो प्रोफाइल आपकी बैंकिंग ऑफिसर होता है, वो प्रोफाइल आपका फ़ोन बैंकिंग ऑफिसर की होती है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको कॉल्स को अटेंड करना है, प्रोएक्टिवली प्रॉब्लम का सोल्यूशन देना है। अब आप में से काफ़ी लोग बोलेंगे उनको बैंकिंग सेक्टर की नॉलेज नहीं है, तो don't worry about this part. जब आप इस जॉब को ज्वाइन करेंगे तो आपको सारी चीज़ें अवेलेबल करवाई जाएंगी, मतलब ट्रेनिंग पार्ट रहेगा, पेड ट्रेनिंग आपकी रहेगी, आपको पैसा मिलेगा उस चीज़ का और आपको चीज़ें सिखाई भी जाएंगी। देन आफ्टर आपका रहता है providing customer and relevant product and service information, कि आपको जो सही इन्फॉर्मेशन है वो ही आगे ट्रांसफ़र करनी है। Then after cross selling various banking product to customer over the call. तो बेसिकली यहाँ पे आपको क्रॉस सेलिंग करनी है। अब एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको, आप डेबिट कार्ड यूज़ करते हो ICICI Bank का, आपके पास कॉल आया, कोई प्रॉब्लम आई, आपने उसका सोल्यूशन दिया क्योंकि आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन है। देन आफ्टर आप उसे पिच करोगे कि सर आप डेबिट कार्ड यूज़ कर रहे हो, आपको काफ़ी बेनिफिट्स मिल रहे हैं, अगर आप और ज़्यादा बेनिफिट्स लेना चाहते हो, अगर आप और डिस्काउंट लेना चाहते हो तो you can use credit card. तो आपको क्रॉस सेलिंग करोगे, एक प्रोडक्ट लेने के बाद दूसरे प्रोडक्ट को पिचिंग करोगे। और यहाँ पे क्रेडिट कार्ड सेल्स करना नहीं है। बेसिकली अगर किसी पर्सन ने फिक्स डिपॉजिट एफडी करवा रखी है 5 लाख की, तो आप उसे पिचिंग करोगे कि सर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है, आप पाँच नहीं आप पंद्रह लाख की एफडी करवाइए, इससे आपको ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। तो आप देख रहे हो यहाँ पे आप बैंकिंग के जो प्रोडक्ट है उनको सेल आउट कर रहे हो, और ये सारी चीज़ें ना आपके सीवी में भी मेंशन होनी चाहिए। अगर आपने सेल्स का काम किया या सेल्स में इंटरेस्टेड हो तो please mention this thing on your CV also. Then after यहाँ पे बात करते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, जिसके अंदर आपका सेल्स एंड रिलेशनशिप से रिलेटेड आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, इंडस्ट्री के अंदर आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए जीरो टू फाइव ईयर। यहाँ पे मेंशन है, एक्सपीरियंस को कंसिडर कर रहा हूँ मैं, तो अगर फ्रेशर हो तो अप्लाई कर सकते हो, और if you have some experience तो भी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो। देन आफ्टर आपकी लोकेशन इज चेन्नई, तो यहाँ पे ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ चेन्नई वालों के लिए जॉब है, इंडिया के ऑल ओवर इंडिया स्टेट के अंदर जॉब है, आपको बस थोड़ा सा अपने एंड से सर्च करना पड़ेगा। देन आफ्टर आपका minimum experience zero, maximum is five. Apply करने के लिए just click here, apply here पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी है, सीवी को अपलोड करना है, और अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो तो आपको न्यू यूजर पे क्लिक करना है, आपको साइन अप करना है और अपनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को शेयर करना है, जिसके अंदर आपका, जिसके अंदर आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन और आपके नेशनल इन्फॉर्मेशन मतलब नेशनल आईडी कार्ड को भी आपको शेयर करना है। एब्सोल्युटली ट्रस्टेबल है, पर फिर भी अगर आप चाहें तो इनकी टर्म एंड कंडीशन पढ़ सकते हैं। तो जल्दी से जाइए प्राइवेट सेक्टर के अंदर अपने करियर को बिल्ड करिए। बैंकिंग सेक्टर के अंदर काफ़ी सारी jobs हैं, आप इन सभी jobs को अप्लाई कर सकते हो। इसी सेम तरीके से आप एच डी एफ सी करियर के वेबसाइट पे जा सकते हो। एच डी एफ सी मेजरली यहाँ पे एक्सपीरियंस कैंडिडेट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है, तो if you have some experience तो मैं रिकमेंड करूँगा आप एच डी एफ सी की तरफ जाइए। अगर हम एक्सिस बैंक की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे आपको फ्रेशर एक्सपीरियंस दोनों मिल जाएंगे। ऊपर इनका सर्च बार है जहाँ पे आप एक्सपीरियंस पे क्लिक करके जीरो को सिलेक्ट करके सर्च कर सकते हैं। इसका मतलब अगर आप एक्सपीरियंस नहीं है, टोटली फ्रेशर है, तो आपसे रिलेटेड सारी जॉब सबसे टॉप पे यहाँ पे अपडेट हो जाएगी। इन सभी jobs का आप अप्लाई कर सकते हो। आप देख सकते हो जहाँ जहाँ पे इनकी ब्रांचेस अवेलेबल है वहाँ पे आपके जॉब को सारी अपडेट दी गई है। जैसे यहाँ पे एक आपका ब्रांच रिलेशनशिप ऑफिसर हो गया, आप क्लिक करोगे जीरो टू फोर ईयर की एक्सपीरियंस की डिमांड करी गई है और इसकी पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर हो चुकी है, जहाँ पे बहुत क्लियरली मेंशन किया गया है कि क्या क्या स्किल सेट, क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए if you want this job. तो आपको ये सारी चीज़ें रीड आउट करनी है। कोई डिफिकल्टी, कोई क्वेश्चन अगर आपका है तो कमेंट सेक्शन पे आप मुझसे पूछ सकते हैं। सेकेंडली मैं यहाँ पे बहुत क्लियरली आपको बताना चाहूँगा, काफ़ी सारे लोग बोलते हैं यार दस वीडियो देख ली, बीस वीडियो देख ली, जॉब नहीं लग रही। तो वीडियो देख के कभी जॉब नहीं लगती, ये रियलिटी है। आपकी जॉब लगती है वीडियो में बताए गए स्टेप को फॉलो करने से। और स्टेप को फॉलो करने का मतलब ये नहीं है कि प्रोफाइल बना दी, सीवी बना दी, आपका सीवी में लिखा नहीं होता एक सही सा पॉइंट भी, और आप एक्सेप्ट करते हैं कि एचआर आपको कॉल करे। फर्स्ट अपनी स्किल्स डेवलप करिए, फर्स्ट अपने सीवी के लेवल को डेवलप करिए, then after you can apply this job. अब ये सीवी को बिल्डअप करना, स्किल डेवलप करना, मुझे पता है इसके लिए आपको काफ़ी सारी नॉलेज चाहिए और पैसा भी चाहिए। काफ़ी सारे लोग इसके बारे में सोच रहे होंगे, पर बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। अगर आप यहाँ पे काफ़ी सारे स्किल सीखना चाहते हो जो आपका बैंकिंग सेक्टर में आपकी हेल्प करे और आपके पास बिल्कुल पैसा नहीं है, तो मैं रिकमेंड करूँगा ग्रेट लर्निंग अकेडमी को। बेसिकली यहाँ पे एब्सोल्युटली फ्री आप बहुत सारे कोर्सेज में इनरोल कर सकते हैं, कोर्स कंप्लीट करने के बाद सर्टिफिकेट ले सकते हैं और सभी सर्टिफिकेट अपने सीवी में अपडेट कर सकते हैं और अपने सीवी को शेयर कर सकते हैं इन बैंकिंग कंपनीज के साथ और, और अपनी जॉब के सिलेक्शन के चांसेस को इंक्रीज कर सकते हैं। तो नीचे मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके साथ ग्रेट लर्निंग अकेडमी में फ्री ऑफ कोर्सेज के लिंक भी शेयर कर दूंगा, जहां पे आप अपने करियर को बिल्ड कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ मिलने वाला है आपको इस चैनल पे, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और, और इसी तरीके की लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए आप, आप हमारे चैनल पे रेगुलर विजिट करें। मैं सचिन चौहान आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट कंटेंट पे, पर till then keep learning, keep growing and keep watching JBR।